Hello and welcome to Telly Talkies. दोस्तों, bigg Boss सीजन 16 के घर के अंदर tina दत्ता को मिली उसके कर्मों की सजा। बर्थडे के दिन भी फूट फूट कर रोई है tina. सबने छोड़ा tina का साथ और tina को दिए आंसू। tina का कोई नहीं है bigg Boss के घर के अंदर दोस्त। खुद tina ने बताया है अपना दर्द, क्या कुछ हुआ है चलिए हम आपको बताएंगे इस रिपोर्ट में Telly Talkies की। लेकिन अगर नहीं किया है अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को दबाएं। दोस्तों, bigg Boss सीजन 16 के घर के अंदर tina दत्ता कैप्टन नहीं बनी, जिसके बाद tina का तो दिल ही टूट गया और tina बैठी रही अकेली। tina से किसी ने बातचीत तक नहीं की, यहाँ तक कि tina को तो स्टैन ने भी नहीं पूछा। वो एमसी स्टैन जिसके लिए tina ने शालीन से लड़ाई की थी। और आपको बता दें कि tina दत्ता का जो प्रोमो आया है उसमें tina दत्ता अपने कर्मों की सजा के बारे में बताती हुई नजर आ रही हैं। जी हाँ, इस tina ने sumbul को बहुत रुलाया था, लेकिन प्रोमो में tina फूट फूट कर रो रही हैं और शालीन से कह रही हैं कि यार यहाँ पर कितने गंदे लोग हैं, सोचो मेरे से कोई सुबह से लेकर अभी तक बात तक करने नहीं आया, स्टैन तक मुझसे बात नहीं करने आया, निमृत ने भी मुझे एक बार नहीं पूछा, उल्टा तुमने देखा किस तरह से बर्थडे गिफ्ट बर्थडे गिफ्ट ऐसा देंगे वैसा देंगे करके मुझे चिढ़ा रहे थे। कौन करता है यार ऐसे, वो भी बर्थडे वाले दिन। आप किसी को बर्थडे वाले दिन ऐसे बोलोगे? कितने गंदे लोग हैं इस घर के अंदर शालीन, इस घर में कोई भी मेरा नहीं है। ये सारी की सारी बातें tina दत्ता रोते रोते शालीन को बता रही होती हैं। हालांकि शालीन इस बात पर कुछ भी नहीं कहता, शालीन एक शब्द नहीं बोलता, क्योंकि शालीन तो दिल ही दिल ये सोच रहा होगा कि तूने भी तो स्टैन की जगह जब लड़ाई हुई थी तो मुझे नहीं चुना था, स्टैन को चुना था, तो कहीं ना कहीं कर्म तो सामने आएंगे ही आएंगे। देख ले, उस स्टैन ने भी तेरे लिए कोई स्टैंड नहीं लिया, किसी ने भी tina को कैप्टन नहीं बनाया और tina फूट फूट कर आंसुओं से अपने बर्थडे वाले दिन रोती हुई नजर आई। भैया आप क्या कहेंगे, क्या tina के साथ हुआ है कुछ गलत? हमें कमेंट्स में आप जरूर लिखकर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।